नमस्कार, मैं हूँ ससी, संध्या समाचार में आपका स्वागत है, आए जर्खन के दिन भर की खबर जानते हैं भारत जापान आज होंगे आमने सामने एविमेंस, एसियन चैंपियंस टोफी 2023 में अब सभी टीमे सेमी फाइनल में जगह पाने के लिए एक दूसरे से जोर अजमाईस कर रही है मंगलवार को भारत का जापान से मुकाबला होना है, एक तरफ जहां भारतिये टीम तिन लगातार मैच जित कर सेमी फाइनल में जगह बनाने के लिए पुरी तरह से त्यार है वही जपान भी बेहतरीन परदसन जारी रखने के लिए भारत को हाराने की पुरी कोशिज करेगा बतादे भारत और जपान दोनों ही टीमे में अब तक टूर्नामेंट में अपनी तीनों मैच जित चुकी है चेंपियनसिप में पहली बार दोनों के बीच मुकाबला होना है जो अपने आप में बेहतरीन होगा दोनों टीम में मंगलवार को अपने आपको सवरस्ट्रेश्ट साबित करने के लिए एक दूसरे से भीड़ेंगी मंगलवार को होने वाले दो अने मैच में कोरिया थाइलेंड के साथ भीड़ेगा वही मलेशिया भी भीड़ांत चीन के साथ होगी भारत का मैच रात आठ बज कर तीस मिएट से शुरू होगा जारखन में भुकम्प के जटके मौसम केंद्रे ने दीजनकारी आज सुबर जारखन में भुकम्प के हलके जटके महसूस किये गा है भुकम्प का केंद्रे राज ये की उपराईधानी दूमका से 24 किलोमेटर दूर उत्तर पूरव का इलाका रहा यह जमीन से 5 किलोमेटर की गहराई पर था राजची मौसम बिज्ञान केंद्रे के परभारी अभिसेक आरा ने बताया है कि भुकम्प के जटके सुबर तीन बच कर 22 मेट पर महसूस किये गा है जिसकी तीवरता 3.7 थी उन्होंने कहा है कि भुकम्प के जटके काफी हलके थे किसी भी तरह के जानमाल के नुकसान होने के असंका उन्होंने नहीं जताई है हजारी बाग में रेल हदसा ट्रेन की चपेट में आए 9 लोग हजारी बाग जिले के चरहित हना छेते में 9 लोग ट्रेन की चपेट में आग गये इन में से दो की मौत हो गई जबकि साथ लोग घायल है घटना रेलवे तेश नंबर दलदलिया गाउ के पास की है जनकारी के अनुसार 31 अक्टूबर की सुबा लगभग 7 बजे 4 ही पंचायत के बरबाहा गाउ की साथ महिलाए और दो पुरूष ट्रेक्टर पर सवार होकर दुधी मिट्टी लाने जा रहे थे वे अपने पैत्री गाउ सरबाहा गाउ से दलदलिया गाउ होते रेलवे पटरी पार कर रहे थे लेकिन जैसे ही दलदलिया गाओ के समीब 23 नंबर रेलेवे पटरी पार कर रहे थे इसी दोरान चरही की ओर से आ रही पेसेंजर ट्रेन ने ट्रेक्टर में सवार 9 लोगों को अपनी चपेट में ले लिया गुमला में चोकिदार भरती के लिए आवेदन तिथी बढ़ी गुमला जिला में चोकिदार भरती को लेकर आवेदन करने की तिथी बढ़ा दी गई है उपायुक्त कर्ण सत्यार्थी ने कहा है कि माह अक्टूबर 2023 में दुरगा पुजा अवकास एवं अने कार्णों से कर्याले बंद होने के कारण आवेदन प्राप्त करने की अम्तिम्ति थी को चोकिदार में भरती के लिए आवेदन भरने की अम्तिम्ति थी पहले 30 अक्टूबर थी प्रन्तु कई बेरोजगारों दोरा आवेदन नहीं भरने के कारण थी बढ़ा दी गई है रगुबर दास ने उरिशा के 26 राज़िपाल के रूप में सपत गरहन किया है सपत लेने की कुछ घंटे पहले रगुबर दास लिंग राज मंदीर पहुँचे और पुजा अर्चना की रगवर्दास सोमवार को ही उडिसा पहुँच गए थे और पूरी जाकर भगवान जगरनात मंदिर में पूजा अर्षना की थी बता दे उडिसा के राज़ेपल के रूप में दास का अधिकारिक सौपत ग्रहन करीब 12 बजे शुरू हुआ चारखन से उनके समर्थक और परिवार के सदर से राज़वान पहुचे थे राज़वान में ही रगवर्दास को सपत दिलाई गई वो इसा के राज़ेपल रगवर्दास ने कहा है कि राज़ की गरीब जानता के लिए राज़वान का दरवाजा 24 गंटे खुला रहेगा इड़ी के समन अब बासी सीम हेमंद का केंद्र पर प्रहार सुबे के मुख्य मंत्री हेमंद्रेन ने मंगलवार को दुमकाय अरपोट से पलामु रवाना होने के पहले यहाँ बाचित के करम में कहा है कि इड़ी पर सवाल अब बासी हो चुका है मुख्य मंत्री हेमंद्रेन से दिली के मुख्य मंत्री अरविंद के जरिवाल को इड़ी का समन भेज़े जाने पर सवाल पुछा गया तो उन्होंने सपाट अंदाज में कहा कि देश में जहां भी गैर भाजपत सासी सरकारे हैं वहां केंद्र की सरकार क्या कर रही है यह किसी से छुपी हुई बात नहीं है CM ने आगे कहा है कि देश की जानता सब कुछ देख और समझ रही है लोकतंत्र की क्या इस्थिती है यह भी हर कोई देख हुआ समझ रहा है और विंद केजरिवाल केंद्र सरकार के सबसे बड़े विरोधी है धनबाद में बेपारियों ने किया बंद का आवाहान धनबाद जीला Chamber of Commerce के बेपारियों के साथ जीला के हर बेपारी एसोसियेशन जुड़ चुके है अभूसन रासन दुकान तो बंद रहेंगे ही इसके अलावा दवा और पेट्रोल भी लोगों को नहीं मिलेगा जीला Chamber of Commerce के अधिकारों ने बताया है कि उनके बंदी को ड्रग वा पेट्रोलियम एसोसियेशन ने भी समर्थन दिया है इसके अलावा उन लोगों ने मैथन से सिंद्री और महुदा से तोपचांशी तक के दुकानदारों का समर्थन ले लिया है बुद्धवार से पूरे जीले की दुकान दे बंद होने जा रही है बतादे बजार समीती के अधिकारों ने बताया है कि बजार समीती को भी पूरी तरह से बंद कर दिया जागा राशन मंडी के अलावा फल बेपारियों ने भी उन्हें समर्थन दिया है और वो अभी इस बंदी का पुरी तरह से समर्थन कर रहे हैं CM हमंत के कारिकरम का RJD नेताओं ने किया बिरोध पलामू में आज मंगलवार को परमंडल अस्तरिय रोजगार मेला समुख्य मंतरी हमंसुरिन का कारिकरम आयोजीत किया गया है रोजगार मेले में CM पलामू के 5000 युवाओं को नियुक्ति पत्र बाट रहे हैं इधर कूर्सी नहीं मिलने पर RJD के पलामू जिला अध्यक्ष और गढ़वा जिला अध्यक्ष ने मुख्य मंतरी के कारिकरम का बिरोध किया है सभी मंच के सामने चले गए और हेमंसुरिन मुर्दाबाद के नारे लगाने लगे हलाकी पलामू डिसी और एस्पी के समझाने के बाद सभी सान्थ हुए जिला परिशल सदसे भी नराज होकर सीम के कारिकरम से चले गए मावादी नवीन यादो जाएगा खुला जेल जारखन सरकार की नई समर्पन नीती के तहत सरेंडर कर सीधे खुला जेल सह कैमप जाने वाला पहला नक्स अली होगा मावादी संगठन का जोनरल कमांडर नवीन यादो उस पर 15 लाख रुपाए का इनाम है अगले 2-3 दिनों में 14 पूलिस के समाक्ष नवीन का विधिवत सरेंडर कराया जाएगा हलाकि काफी पहले से याद पूलिस के संपर्क में है इसके खिलाप विभीन जीलों में करीब 4 दर्जन मामले दर्ज है नवीन मूल रूप से चात्रा जीले के परताप पूर्थाना चेत्रे के बस बुटा का निवासी है या संगठन के लिए लेवी बसुलने का भी काम करता था लेवी के पैसे से उसके दुआरा रेडमा में 18.5 एकर और परताप पूर में 12.7 आट एकर जमीन खरीदने की बात सामने आई थी बठा दे की नए नकसल सरेंडर पोलिसी के तहत सिर्फ पूलिस मुख्याले के उन संसा के बाद जेल आज जी के अनुबदन से नकसली हजारी बाग इस्थीत खुला जेल सा पुनवास कैंप भेजे जाएंगे सैप में 368 पदो पर नियुक्ती पूलिस मुख्याले ने निकाला बिग्यापन सैप में 368 पदो पर नियुक्ती होगी सैप के टाटी सिल्वे और हलूब दनी वाहिनी में सन्वीदा का धार पर भूत पूरु सैनिकों की सैप में नियुक्ती की जाएगी इसको लेकर जार्खन पुलिस मुख्याल ने बिग्यापन जारी किया है जारी बिग्यापन में कहा गया है कि नियुक्ति के लिए 23 और 24 नॉवंबर को जैप एक डुरंडा में इंटर्भ्यू होगा इंटर्भ्यू और मेडिकल जाच में योग्य पाये जानने पर योगदान के लिए नियुक्ति पत्र दी जाएगी जो उमिद्वार ज्वाइनिंग के लिए आएंगे वो अपने साथ बिस्तर दो माह के भोजन की रासी और कप्रा लेकर आएंगे जार्खन सरकार बीधी ब्यवास्था बनाए रखने नक्सल बिरोधी अभियान चलाने और अने सुरक्षा समांधी दैवित के लिए पर्याप ससस्तर बल उपलवद करने के उदेश से भूत पूर्शानी की सेवा अनुबंध पर प्राप्त कर सैफ के दो वाहेनी का गठन कर जार्खन के सबसे बड़े एतिहासिक आदिवास्य मुडमा जात्रा मेला की सुर्वात हो चुकी है इस दो दुवास्य मेला की सुर्वास्वमवार को हुई रांची सिलवभक 35 किलोमेटर दूर मांडर के मुडमा में इस मेला कायोजन होता है मेला को लेकर परसासा ने पुकता इंतिजाम किये है बताएगे कि एतिहासिक मुणवा जत्रा मेला कायोजान दसहरा के दसवे दिन होता है इस बार 31 अक्टूबर कोया हमेला आवेजीत हो रहा है इसमें जारखन के लावा 36 गर उडिसा बंगाल समेत नेपाल से भी लोग आते हाए पूजा सिंगहल की जमानत पर एक दिसंबर को सुनवा है मन्रेगा घोटाला और मनी लॉंडरिंग मामले में निलंबीत आये एस पूजा सिंगहल की मुश्किली बरकरार है उन्हें जमानत के लिए अभी और इंतियार करना होगा आज पूजा सिंगहल की जमानत पर सुप्रीम कोर्ट के नियाधीस एस के कॉल और नियाधीस एस धुलिया की आदालत में सुनवाई हुई पूजा सिंगहल की ओर से सुप्रीम कोर्ट के वरिष्ट अधिवक्ता सिधार लूथरा ने जमानत देने कागरा किया इस पर ED की ओर से SSG SV राजू ने अपति जताई उन्होंने कहा है कि पुजा सिंगल से जुड़े मामले में गवाही की परकिरिया चल रही है उनको जमानत मिलने पर परकिरिया प्रभावित हो सकती है धन्यवाद